हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर एट की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। आपकी वर्कशीट नाइन मार्च 2022 के लिए है, जिसकी थीम है फ्रेंडशिप यानी कि मित्रता। तो शुरू करते हैं। Good morning children, hope you are fit and fine. आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे। I am sure you are enjoying coming to school again. और आशा करती हूँ, मुझे पूरा विश्वास है कि तुम्हें दोबारा स्कूल आना अच्छा लग रहा होगा, आप इंजॉय कर रहे होंगे। Today are let us read a story of an elephant and a monkey. आज हम एक कहानी पढ़ेंगे हाथी और बंदर की, एंड देयर फ्रेंडशिप और उनकी दोस्ती की। One day an elephant went to the river to take a bath. एक दिन एन एलिफेंट एक हाथी वेंट गया टू द रिवर नदी पर टू टेक अ बाथ नहाने के लिए। एक दिन एक हाथी नदी पर नहाने के लिए गया। The elephant saw a mango tree there. There वहाँ पर, द एलिफेंट हाथी ने सॉ देखा, अ मैंगो ट्री एक आम का पेड़। हाथी ने वहाँ पर एक आम का पेड़ देखा। He wanted to eat the mangoes. He wanted वह चाहता था, टू ईट खाना, द मैंगोज आम, वह आम खाना चाहता था। The mangoes were growing high. Mangoes आम वर ग्रोइंग लगे हुए थे, हाई ऊंचाई पर, and were beyond his reach. Beyond परे, पहुंच से बाहर, हिज रीच उसकी पहुंच। आम ऊंचाई पर लगे हुए थे और उसकी पहुंच से बाहर थे। A monkey sitting on the tree offered some mangoes to the elephant. A monkey एक बंदर जो कि सिटिंग बैठा हुआ था, ऑन द ट्री पेड़ पर, ऑफर्ड सम मैंगोज कुछ आम दिए टू द एलिफेंट हाथी को। एक मंकी जो कि पेड़ पर बैठा हुआ था उसने एलिफेंट को कुछ आम दिए। The elephant enjoyed the sweet mangoes. हाथी ने मीठे आम का बहुत ही आनंद लिया। They also ate bananas together. उन्होंने केले भी मिलकर खाए। दे बीकेम गुड फ्रेंड्स और इस तरीके से वे सच्चे दोस्त बन गए। Now discuss with your friends. अब आप जो है अपने दोस्त के साथ चर्चा करेंगे which is his or her favourite fruit, कि उनका फेवरेट फ्रूट क्या है। तो बच्चों जैसे कि मेरा फेवरेट फ्रूट मैंगो है, आम है, तो आप भी यहाँ पर अपने अपने फेवरेट फ्रूट का नाम लिखेंगे। Now which is your favourite fruit, आपका फेवरेट फ्रूट कौन सा है। Draw and colour your favourite fruit. यहाँ पर आप अपने फेवरेट फ्रूट की पिक्चर बनाएंगे और उसमें रंग भरेंगे इन द गिवन स्पेस, दिए गए स्पेस में। And share it with your teacher, और अपने टीचर्स के साथ भी इसे शेयर करेंगे। तो my favourite fruit is mango, मेरा पसंदीदा फल मैंगो है। इसी तरीके से आप अपने फेवरेट फ्रूट की यहाँ पिक्चर बनाएंगे और उसमें रंग भरेंगे।
Now talk time. Dear children, प्यारे बच्चों, look at the picture given on the right hand side carefully. यहाँ पर जो पिक्चर दी गई है राइट हैंड साइड पर, इसे ध्यान से देखिए। What do you think, आप क्या सोचते हैं? The fish in the picture are talking about. इस पिक्चर में जो फिश हैं ये किस चीज़ के बारे में बातें कर रही हैं? इमेजिन, कल्पना करिए, एंड क्रिएट देयर डायलॉग्स, और उनके संवाद बनाइए। से देम आउट, और उन्हें जोर से बोलिए। And write them in your notebook, और अपनी नोटबुक में लिखिए। You may take the help of your elders too, आप अपने बड़ों की भी मदद ले सकते हैं। तो बच्चे यहाँ देख सकते हैं ये फिश है, यहाँ पर एक मैन है जो कि मछलियाँ पकड़ने आया है। तो यहाँ पर ये जो है बच्चे हैं ये, ये अपनी मॉम से कह रहे होंगे, माँ से, कि मॉम हु इज़ ही, कि वह कौन है। मैन है यहाँ पर, इसके लिए पूछ रहे होंगे कि वह कौन है। तो इस पर इनकी जो मदर है उसने कहा होगा हाइड डाउन, छिप जाओ, किड्स बच्चों, क्विकली जल्दी से, ही इज़ अ फिशरमैन, वह एक मछुआरा है, हैज़ कम टू कैच अस, जो कि हमें पकड़ने आया है। तो इस तरीके से बच्चों आप भी अपने डायलॉग्स बनाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे। तो इसी के साथ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वर्कशीट के साथ। Like this video, please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.